हे गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो 20,000 Seat Acceptance Fee है NCHM Counselling के प्रोसेस में, उसको किस तरीके से पे करना है, पूरी डिटेल से आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। सो गाइस, इस Seat Acceptance Fee को पे करने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने NCHM Counselling के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करते हो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे आपको आपका रोल नंबर, पासवर्ड और साथ साथ ये सिक्योरिटी पिन डालने के बाद साइन इन कर लेना है। जैसे ही आप साइन इन करते हो आपका प्रोफाइल ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ जो Seat Allotment Result हाईलाइट हो रहा है इस पर हम लोगों ने सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो आपके सामने इस तरीके का आपका जो इंटरफेस है वो ओपन होकर के आ जाता है। यहाँ पे आप देख लोगे सीट एलोकेशन एक्टिविटी राउंड 1 में इसमें आपका सारा प्रोसेस जो है वो कंप्लीटेड दिख रहा है। यहाँ पे Documents, अ, जो अपलोडिंग है वो भी कंप्लीटेड है। अगर आपने अभी तक अपना Documents Upload नहीं किया है तो Documents को किस तरीके से अपलोड करना है उसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर रखा है। उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ साथ यहाँ ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, तो उस वीडियो को देख करके आप अच्छे तरीके से अपना जो भी Documents है उसको अपलोड कर सकते हो। पूरी डिटेल से वहाँ पे बता रखा है Documents अपलोडिंग प्रोसेस। अब यहाँ 20,000 Seat Acceptance Fee पे करने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने पे Seat Acceptance Fee पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपके पास, अ, फ़ी पेमेंट करने वाला जो पोर्टल है, जो इंटरफेस है वो ओपन होकर के आ जाता है। उसके बाद आपको 20,000 जो है वो पे करना है। वो इस तरीके से पे, यहाँ पे देखो पेमेंट गेटवे आपका दिया गया है। यहाँ पे सेलेक्ट मोड ऑफ पेमेंट है, H D F C payment gateway है। तो यहाँ पे देखो बड़े सारे बच्चे ना यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। नॉर्मल चीज़ है, आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग अगर करते होगे तो आपको पता होगा, सभी को पता रहता है। कुछ एक स्टूडेंट्स को अगर नहीं पता तो आप यहाँ पे समझ लो, यहाँ पे सिर्फ H D F C bank का ही कार्ड या फिर, अ, अ, कोई भी नेट बैंकिंग यहाँ पे नहीं चलना है। आपका कोई भी बैंक है, आपका आई डी बी आई है, आई सी आई सी आई है, एक्सिस बैंक है, स्टेट बैंक है, आप किसी भी बैंक का आपके पास कार्ड है, आप उससे यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। ये मैंने इसलिए बता दिया ना यहाँ पे क्योंकि स्टूडेंट्स परेशान हो जाते हैं कि यहाँ पे एच डी एफ सी का नाम लिखा हुआ है तो मतलब सिर्फ हम एच डी एफ सी के कार्ड से ही कर सकते हैं। लास्ट ईयर बड़े सारे क्वेरीज थे इसके ऊपर, इसलिए मैंने अभी पहले ही क्लियर कर दिया। तो चलो अब यहाँ H D F C payment gateway पे क्लिक करके पे फी पे क्लिक कर देना है। जैसे आप पे फी पे क्लिक करते हो आपके सामने में इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे सिंपली ये जो सेलेक्ट पेमेंट प्रोवाइडर है H D F C payment gateway, इस पे हम लोगों ने टिक करके proceed by, uh, proceed for payment पे क्लिक कर देना है गाइस। अब यहाँ पे आप देख लोगे यहाँ पे पे विद है, अ, का ऑप्शन आ रहा है। इस पे आप जैसे टच करते हो तो आपके सामने में बड़े सारे ऑप्शन ओपन होकर के आ जाते हैं। अ, जैसे H D F C bank का क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड है, उसी तरीके से फिर अदर बैंक का क्रेडिट डेबिट कार्ड है, उससे भी आप कर सकते हो। आपके पास नेट बैंकिंग का ऑप्शन है और इसी के साथ साथ आपके पास यू पी आई का भी ऑप्शन है। इतने सारे ऑप्शन हैं, इनमें से किसी एक ऑप्शन के थ्रू आप यहाँ पे ये पेमेंट प्रोसेस कर सकते हो। अब एक बार पेमेंट सक्सेस हो जाने के बाद आपके पास इस तरीके से कंफर्मेशन आ जाता है, your transaction has been completed successfully. अब यहाँ पे आप गो बैक पे क्लिक कर दोगे, जैसे आप गो बैक पे क्लिक करते हो आपका प्रोफाइल ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे आप देख लोगे सीट एक्सेप्टेंस, अ, फ़ी पेमेंट का जो स्टेटस है वो कंप्लीटेड दिख रहा है। Next यहाँ सीट एक्सेप्टेंस पेमेंट डिटेल्स है, इस पर क्लिक करोगे तो आपका जो भी फ़ी पेमेंट डिटेल्स है वो आपके सामने में ओपन होकर के आ जाता है। जैसे आप यहाँ पे देख लो सबसे पहले आपने टू थाउजेंड रुपये जो आपने रजिस्ट्रेशन फ़ी पे किया था और जो twenty thousand SeatAcceptanceFee हम लोगों ने भी पे करा है उसका भी डिटेल यहाँ पे शो करके आ जाता है। बस इसी सेम प्रोसेस से हमें अपना SeatAcceptanceFee पे करना है। होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम शेयर करें सभी स्टूडेंट्स के पास, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो NCHM Counselling से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए Hotel Management Helper YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट अपडेट की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।